हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे Class 12 के physical education बुक के unit number 6 test and measurement in sports के Application based mcqs को। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये आपके लिए दोस्तों जो आपका term 1 का एग्जामिनेशन होगा उसके लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एक एक करके देखते हैं इन क्वेश्चंस को और उनके सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, which formula is correct to measure the VO2 max of an individual in Harvard step test? मतलब दोस्तों हमें एक चार फॉर्मूले दिए हुए हैं ऑप्शंस में, जिसमें से दोस्तों करेक्ट फार्मूला कौन सा है VO2 max को मेजर करने के लिए। A 200 into test duration in seconds upon 2 bracket में P1 plus P2 plus P3, B 200 into test duration in seconds by 2 P1 plus P2 plus P3 plus P4, C 100 into test duration in seconds by 2 P1 plus P2 plus P3, D 100 into test duration in seconds by 2 P1 plus P2 plus P3 plus P4। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, 100 into test duration in seconds by 2 bracket में P1 plus P2 plus P3। Second question दोस्तों हमारा, जो कि दोस्तों मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है, जिसमें से फर्स्ट पूछा गया है शटल रन। शटल रन से दोस्तों हम क्या मेजर करते हैं? तो शटल रन से दोस्तों हम मेजर करते हैं एजिलिटी को। सेकंड दोस्तों हमारा 50 यार्ड डैश, मतलब दोस्तों 50 मीटर स्टैंडिंग स्टार्ट इसमें पूछा जा रहा है, उससे हम क्या मेजर करते हैं? तो दोस्तों उससे हम मेजर करते हैं स्पीड को। थर्ड है दोस्तों हमारा standing broad jump. Standing broad jump से हम क्या मेजर करते हैं? तो दोस्तों स्टैंडिंग ब्रॉड जंप से हम मेजर करते हैं स्ट्रेंथ को। और फिर फोर्थ है दोस्तों हमारा 600 यार्ड और 9 मीटर रन या वॉक, मतलब दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है 600 मीटर रन या वॉक जो होता है उससे हम क्या मेजर करते हैं? तो उससे हम मेजर करते हैं दोस्तों एंड्योरेंस को। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा मैच द फॉलोइंग, इसमें भी दोस्तों मैच द फॉलोइंग पूछा जा रहा है। फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है दोस्तों हमारा पुशअप गर्ल्स। तो पुशअप गर्ल्स का क्या हो जाएगा दोस्तों? तो पुशअप गर्ल्स का हो जाएगा दोस्तों हमारा ए मॉडिफाइड। सेकंड है दोस्तों हमारा फोर इंटू टेन मीटर। अब फोर इंटू टेन मीटर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो फोर इंटू टेन मीटर दोस्तों वो हो जाएगा शटल रन। थर्ड है दोस्तों हमारा 50 यार्ड। तो 50 यार्ड क्या हो जाएगा दोस्तों? 50 यार्ड हो जाएगा डी डैश। और नेक्स्ट है दोस्तों हमारा 600 यार्ड। अब 600 यार्ड क्या हो जाएगा दोस्तों? 600 यार्ड हो जाएगा बी रन या वॉक। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर ए है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, जो कि दोस्तों मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है, जिसमें दोस्तों हमसे Rikli and Jones senior citizen test के कुछ कंपोनेंट्स के बारे में पूछा जा रहा है। फर्स्ट है दोस्तों हमारा चेयर सिट एंड रिच। अब चेयर सिट एंड रिच से हम क्या मेजर करते हैं? तो चेयर सिट एंड रिच से दोस्तों हम मेजर करते हैं लोअर बॉडी फ्लेक्सिबिलिटी।
नेक्स्ट दोस्तों हमारा eight foot up and go. अब eight foot up and go से हम क्या मेजर करते हैं? तो eight foot up and go से दोस्तों हम मेजर करते हैं एजिलिटी को। नेक्स्ट दोस्तों हमारा बैक स्क्रैच। बैक स्क्रैच से हम क्या मेजर करते हैं? तो बैक स्क्रैच से दोस्तों हम मेजर करते हैं अपर बॉडी फ्लेक्सिबिलिटी को। और नेक्स्ट है दोस्तों हमारा सिक्स मिनट वॉक। अब सिक्स मिनट वॉक से हम क्या मेजर करते हैं? तो सिक्स मिनट वॉक से हम मेजर करते हैं एरोबिक एंड्योरेंस को। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर डी है वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा name the component which is measured by this test. मतलब दोस्तों हमें एक कंपोनेंट दिया हुआ है, ये कंपोनेंट कौन सा दोस्तों, इसे हम सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लेते हैं। ये जो कंपोनेंट है दोस्तों ये मोटर फिटनेस टेस्ट का पार्ट है और ये कौन सा टेस्ट है दोस्तों हमारा, ये है सिट एंड रिच टेस्ट। अब इसमें दोस्तों पूछा जा रहा है कि इससे हम क्या मेजर करते हैं। ऑप्शंस को पढ़ते हैं, A endurance, B speed, C flexibility, D coordinative ability. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C flexibility. Next question दोस्तों हमारा Rikli and Jones senior citizen test was developed in. मतलब दोस्तों जो Rikli and Jones senior citizen test था वो कब डेवलप हुआ था? ए 1990 में, बी 2000 में, सी 2001 में, डी 2002 में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2001 में, जो Rikli and Jones senior citizen test था वो डेवलप हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा Harvard step test is designed in which year. मतलब दोस्तों जो हार्वर्ड स्टेप टेस्ट है वो कब डेवलप हुआ था? ए 1927 में, बी 1934 में, सी 1937 में, डी 1943 में। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 1943 में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा एथलीट स्पीड मतलब एक्सेलरेशन इज मेजर्ड इन। मतलब दोस्तों एथलीट की स्पीड कौन से टेस्ट में मेजर होती है? ए मॉडिफाइड पुशअप गर्ल्स में, B four into ten metre shuttle run में, C fifty metre standing start में, डी सिट एंड रिच में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C fifty metre standing start में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है, जिसमें दोस्तों हमसे सबसे पहले पूछा जा रहा है 600 मीटर रन या वॉक, इससे हम क्या मेजर करते हैं? तो दोस्तों इससे हम क्या मेजर करते हैं? इससे हम मेजर करते हैं एरोबिक कैपेसिटी को। सेकंड है दोस्तों हमारा सिट एंड रिच। अब सिट एंड रिच से हम क्या मेजर करते हैं? तो इससे हम मेजर करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी को। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा पुशअप्स बॉयज। अब पुशअप्स टेस्ट है और वो भी बॉयज के लिए है, तो इससे हम क्या मेजर करते हैं? इससे हम मेजर करते हैं अपर मस्कुलर स्ट्रेंथ को। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा four into ten metre shuttle run, इससे हम क्या मेजर करते हैं? तो इससे हम मेजर करते हैं एजिलिटी को। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा identify the component of fitness which is tested through this test. मतलब दोस्तों हमें एक डायग्राम दिया हुआ है, सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा कंपोनेंट ऑफ फिटनेस है। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो टेस्ट है ये है हमारा स्टैंडिंग ब्रॉड जंप, और ये टेस्ट दोस्तों हमारा मोटर फिटनेस टेस्ट का पार्ट है। अब इससे दोस्तों हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि इससे हम क्या मेजर करते हैं। A muscular strength, B explosive strength, C strength endurance, D static strength. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B explosive strength. तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया क्लास ट्वेल्थ के फिजिकल एजुकेशन बुक के unit number six test and measurement in sports के एप्लीकेशन बेस्ड mcqs को। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप ऐसी वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.